हेलो दोस्तों, क्या है hot bit और क्यों ज़रूरी है hot bit और क्यों हम कह रहे हैं कि hot bit के थ्रू आप ट्रेडिंग कीजिए। दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशंस की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो में एंड तक और कैसे आप indian currency को hotbit तक ला सकते हैं। दोस्तों, इसी बेस पर हमने वीडियो बनाई है कि आपको diposit करने में कोई भी नुकसान या तकलीफ़ ना हो। तो दोस्तों, हम स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel the next generation people में और आशा करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले बात हम <clears throat> इसी बात पे कर लेते हैं कि hotbit के थ्रू ही आप क्या ऐसे इसमें ख़ास है कि जो और एक्सचेंज पे नहीं है, जो वज़ीर एक्स में आपको देखने को नहीं मिलता है, जो इसमें ही आपको या LATOKEN या कॉइन डी सी एक्स या ट्रस्ट वॉलेट पे आपको जो नई चीज़ मिलती है वो hotbit के थ्रू ही कैसे आपको मिलेगी और कैसे आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, देरी ना करते हुए हम आपको बताना चाहते हैं कि जैसे कि आप मेनू बार में सबसे ऊपर देख रहे होंगे, स्क्रॉल डाउन कर स्क्रॉल करने के बाद जो चीज़ें आ रही हैं वो एक्चुअली में दोस्तों वो new coin listed new coin है जिनकी इन्फॉर्मेशन hotbit अपने साइट पे पहले ही आपको देता है कि आप ये हमारे कॉइन जो हैं वो लिस्टेड होने वाले हैं। उससे फ़ायदा ये होता है दोस्तों कि आपको नए कॉइन्स के बारे में पता लग जाता है, जिसका कारण आप उसे किसी और एक्सचेंज पे या उसके खुद की साइट से ख़रीद कर अच्छा खासा मुनाफा शॉर्ट टाइम में कमा सकते हैं। क्योंकि हो सकता है लिस्टेड होने के बाद उसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और उस टाइम पे आप जो क्वांटिटी में उस एसेट्स को या उस कॉइन को ख़रीदेंगे वो क्वांटिटी और एसेट्स आपको ना मिले। इसीलिए जैसे ही वो लिस्टेड होती है वैसे ख़रीदने में फ़ायदा होता है, लेकिन नुकसान ये भी होता है कि अगर कॉइन अगर आपकी डूब जाती है तो सीधा सीधा नुकसान भी आपको झेलना पड़ता है। तो दोस्तों, आज हम जिस मुद्दे बात करने वाले हैं वो है कि hotbit में diposit कैसे करें। hotbit में diposit करने के बहुत सारे मेथड हैं, लेकिन आपको यहाँ पर INR से USDT में कन्वर्ट करके कैसे लाना है, क्योंकि डायरेक्ट INR में इसमें diposit नहीं होगा, तो ये एक बड़ी बड़ी समस्या है। तो इसी पर हम मद्देनज़र रखते हुए हम एक, जब आप diposit करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको ये भी पता होना बहुत ज़रूरी है कि जिस कॉइन को आप ख़रीदना चाह रहे हो उस कॉइन की मार्केट वैल्यू क्या है, हाई वैल्यू क्या है, लो वैल्यू क्या है, मार्केट स्टेटस क्या है और उसका रेवेन्यू क्या चल रहा है। ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद ही आप किसी भी कॉइन को ख़रीदें ताकि आपको कोई नुकसान ना झेलना पड़े, वरना नुकसान होने की संभावनाएं cryptocurrency में बहुत ज़्यादा होती हैं। क्योंकि दोस्तों इसमें एसेट्स ऐसा होता है, आज मान लिया जाए उसका 2000 3000 प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा तो विद इन आवर्स या विद इन अ डे में हो सकता है कि उसकी वैल्यू 5% या माइनस ट्वेंटी परसेंट तक भी या माइनस टू थाउजेंड परसेंट तक भी पहुंच जाए। तो चलते हैं diposit के मेथड पर।
Diposit करने के लिए सबसे पहले आप डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेरिफिकेशंस मांगेगा, क्योंकि अगर आप रजिस्टर्ड हैं और आपने अपना मोबाइल या गूगल वेरिफिकेशन नहीं किया है तो ये वेरिफिकेशन प्रोसेस आपके सामने आएगा। तो इस वेरिफिकेशन प्रोसेस को आसानी से कर लेना है। करने के बाद जैसे ही आप इसको कर लेते हैं वेरिफिकेशन, उसके बाद आपको क्या करना है वो हम वीडियो में बने रहें, आपको आके बताते चलते हैं। चलिए एक बार वेरिफिकेशन कर लेते हैं। यहाँ पर वेरिफिकेशन मोबाइल नंबर्स और उसके थ्रू भी है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये वेरिफिकेशन कोड है, तो इसी ऑर्डर में, जिस ऑर्डर में आपको दिखाई दे रहा है उसी ऑर्डर में आपको करना है। और जब आप कर लेंगे तो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हो जाएगा और फिर आप नेक्स्ट प्रोसेस कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी कॉइन को लाने के दो मेथड हैं, या तो आप USDT में ले आइए या ट्रॉन में ले आइए। तो USDT में अगर आप लाते हैं तो चार्जेस काफ़ी ज़्यादा पड़ता है और ट्रॉन में अगर लाते हैं तो as compare to USDT charges कम पड़ता है। कभी भी दोस्तों USDT में लाने से पहले दो चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें कि आपका एड्रेस जो है वो ई आर सी ट्वेंटी पे सेलेक्ट है या टी आर सी ट्वेंटी पे, क्योंकि अगर आपका ई आर सी ट्वेंटी पे सेलेक्टेड है तो आपको जो ब्रोकरिंग चार्जेज है वो काफ़ी ज़्यादा देना पड़ सकता है। इसलिए E R T R C twenty का ही यूज करें। टी आर सी ट्वेंटी का यूज करने से फ़ायदा ये होता है कि चार्जेस बहुत कम पड़ता है और आपके पैसे बच सकते हैं। इसलिए USDT का यूज अगर ना समझ में आए तो ना ही करें। ऐसी same condition T R C वो ट्रॉन के लिए भी अप्लाई होती है। जैसे मान लीजिए आप टी आर एक्स से आप अगर ख़रीद रहे हैं और उसमें अगर आपका एड्रेस अगर ई आर सी या बी पी या कोई और है तो उसे सेलेक्ट ना करके आप अपने आप, जैसे इसमें E R C twenty selected है दोस्तों, ई आर सी ट्वेंटी ना सेलेक्ट करके आप T R C twenty select करें। जब आप T R C twenty select करेंगे तो आपको जो चार्जेस होगा वो नेग्लिजिबल पड़ेगा। उसके बाद आप इस एड्रेस को कॉपी कर लें जो क्वाड कोर के नीचे दिखा रहा है और उसमें ऑप्शन लिखा हुआ भी है कॉपी एड्रेस करके। और जैसे ही आप कॉपी एड्रेस करते हैं तो आप जैसे मान लिया जाए वज़ीर एक्स से अगर आप लाना चाहते हैं तो वज़ीर एक्स में जाके USDT पे जाके अगर वहाँ आपकी वैल्यू नहीं है तो आप वहाँ पे मेक पेमेंट में जाके मोबीक्विक से या किसी से वहाँ से डिपॉजिट कर लीजिए अपने वज़ीर एक्स पर। अगर आपने वज़ीर एक्स इंस्टॉल नहीं किया है तो हम आपको लिंक के डिस्क्रिप्शन में उसको दे देंगे।
आप कर लीजिए। उसके बाद USDT में आ जाएगा। सेम चीज़ अब टी आर एक्स के लिए कर रहे हैं तो टी आर एक्स में भी जैसे इसमें पहले से ही सेलेक्ट है टी आर सी ट्वेंटी, तो इसमें आपको दोस्तों करने की ज़रूरत नहीं है। टी आर सी सेलेक्ट है, इसमें पहले सेलेक्ट है, तो अगर नहीं है तो आप कर लीजिए, ज़रूरी भी नहीं कि इसमें सेलेक्ट ही हो। तो टी आर सी सेलेक्ट करने के बाद आप इसके जो नीचे क्वाड कोर के नीचे एड्रेस है, कॉपी एड्रेस ऑप्शन लिखा हुआ अभी है, तो उसे आप कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आप जहाँ से लाना चाहते हैं, आप वज़ीर एक्स से लाना चाहते हैं या LATOKEN से। दोस्तों फ़ायदा इतना है, अगर आप वज़ीर एक्स से लाते हैं तो आपको फाइव ट्रोन का चार्जेस देना पड़ेगा, लेकिन वही अगर आप LATOKEN से लाते हैं तो LATOKEN में आपको मात्र एक एक ट्रॉन का चार्जेस पड़ता है, जो एज़ कंपेयर टू वज़ीर एक्स बहुत कम है। तो इस प्रकार अगर आप वज़ीर एक्स के थ्रू LATOKEN का यूज करते हैं तो आप चार टी आर सी आप बचा लेते हैं। लेकिन वन टाइम में जैसे मान लिया जाए आप जब LATOKEN में डिपॉजिट करेंगे तो वहाँ भी I N R में डिपॉजिट नहीं होता है, तो उसके लिए भी आपको USDT ही डिपॉजिट करने होते हैं। तो दोस्तों सीधे से कहने का मतलब है कि अगर आप फाइव टी आर सी का चार्जेस पे करना चाहते हैं तो वज़ीर एक्स से डायरेक्टली आप ट्रॉन को सीधे hot bit में ला सकते हैं। और जैसे ही ट्रॉन से आप hot bit में ले आते हैं ट्रॉन को वज़ीर एक्स से, तो वज़ीर एक्स में आपका जितना ट्रॉन आपने लिया होगा वो माइनस हो जाएगा। दोस्तों मिनिमम आप फिफ्टी ट्रॉन डिपॉजिट करें या विड्रॉल करें, इससे कम ना करें क्योंकि उसमें चार्जेस कट जाता है। आप LATOKEN से कैसे कर सकते हैं, हल्का सा डेमो हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, समझने की कोशिश करें। आप सबसे पहले जिस भी कॉइन्स में आपको जाना, मान लें आपको ट्रॉन से डिपॉजिट करना है तो आप ट्रॉन डालिए और USDT से करना है तो USDT डालिए। तो मुझे टी आर एक्स करना है तो मैं टी आर एक्स डाला तो आपके सामने दिख रहा होगा, मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों ऑप्शन बहुत सारे खुल के आते हैं, आपको send T R X for free करना है। क्या करना है आपको, sorry send to T R X address, sorry आपको करना है send to T R X address, for free ना करें, फॉर फ्री करेंगे तो कुछ और मैसेज में चला जाएगा। उसके बाद address to send T R X जो आपने वहाँ पे कॉपी किया था हमें पेस्ट कर दीजिए, और जैसे ही आप यहाँ पेस्ट कर देंगे तो फिर वो एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रहा होगा जो चार्जेस है वो वन टी आर एक्स आपके सामने सीधा है, ऐसा नहीं कि आपको कोई हिडन चार्जेस लगेगा, जो चार्जेस लिखा जाएगा वही चार्जेस में लगेगा, वो आप कर दीजिए। उसके बाद जितने T R X sixty eight amount minimum इसने लिख रखा सिक्सटी एट, यानी कि आप एल ए टोकन से minimum sixty eight T R X transfer कर सकते हैं, इससे कम नहीं करें। इससे कम करेंगे तो दोस्तों आप अपने टी आर एक्स हो सकता है लॉस भी कर जाएं, इसलिए कम ना करें, इससे ऊपर ही बढ़ा के कर दें ताकि लॉसेस ना हो, वो आपकी hot bit तक पहुंच जाए। उसके बाद आप सबमिट कर दीजिए, अपने hot bit में आइए और वॉलेट में आप देख लीजिए वो टी आर एक्स आपका पहुंच चुका होगा। सेम चीज़ आप WazirX से भी कर सकते हैं, WazirX में भी सेम चीज़ होती है। आपने टी आर एक्स सेलेक्ट किया, इसमें डिपॉजिट और विड्रॉल दोनों ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है, आप WazirX से hot bit में ले जा रहे हैं तो आप विड्रॉल वाला ऑप्शन करेंगे, आप करेंगे विड्रॉल, क्योंकि आप यहाँ से ले जा रहे हैं। तो सीधे आप देखिए डेस्टिनेशन एड्रेस कहेगा, hot bit से जो आपने एड्रेस उठाया था टी आर एक्स का वो आप यहाँ पे डाल दीजिए, टी आर एक्स अमाउंट डाल दीजिए। दोस्तों यहाँ से डिपॉजिट करने के लिए मिनिमम आपको fifty T R X deposit करने होंगे। विड्रॉल फी वो आप स्पष्ट आप सामने दिखा रहा फाइव टी आर एक्स काटेगा, और जैसे ही आप फिफ्टी डालते तो फाइव माइनस हो गए, forty five T R X आपके hot bit पे पहुंच जाएंगे। इस तरह से जब आप सबमिट करेंगे तो ये वैल्यू आपके सीधे hot bit पर पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों इसके बाद आप जैसे ही hot bit पे जाएंगे अपने, तो hot bit आपको वॉलेट में चीज़ दिखाई देगी। बट आपको पता है मैक्सिमम जो कॉइन्स हैं आपके, जो भी एसेट्स है, वो आपको पता है कि वो हमेशा ही USDT में ज़्यादा रहता है as compare to Tron, Ethereum या बिनांस के। तो आप क्या करेंगे, इस टी आर एक्स को सेल कर दीजिए। जैसे ही आप इसको सेल करेंगे, आप क्वांटिटी अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कि सेवेंटी करना है, सेवेंटी फाइव परसेंट करना है, फिफ्टी परसेंट, हंड्रेड परसेंट, या आपको क्वांटिटी डाल के करनी है। जितनी भी आपको सेल करनी है वो सेल कर दीजिए। सेल करने के बाद सबमिट आप जब आप करेंगे तो वो वैल्यू आपको ऑटोमेटिकली USDT में कन्वर्ट होकर आपके hot bit पे दिखाई देने लगेगी, जहाँ पे आपका एसेट होगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। और जैसे ही आप डिपॉजिट कर लेते हैं तो दोस्तों जिस भी कॉइन को आप बाई कर रहे हैं तो उसका एक मार्केट रिव्यू एक बार ज़रूर करें, उसके बाद ही उसको बाई करें, क्योंकि हो सकता है कि कॉइन्स आपने देखा नहीं और ख़रीद लिया, आपको लॉसेस हो जाए। और अगले वाले वीडियोस में हम आपको अभी भी बहुत कुछ बताने वाले हैं, जैसे कि आप कैसे ट्रेडिंग लगा सकते हैं, कैसे मान लिया जाए आपने कोई वैल्यू लगाई है, मान लिया जाए एक डॉलर का खरीदा, अब आप चाहते हैं कि ये दो डॉलर के प्रॉफिट पे जाए और मैं इसको सेल कर दूं, तो सेल करने के लिए पता चला आप सोए हैं तो नहीं कर पाए, तो वो हम आगे इन्फॉर्मेशन देंगे।